नमस्कार दोस्तों, मैं बना रही हूँ आज टिंडे और chane ki daal। इसका कॉम्बिनेशन बहुत ही बढ़िया है। मेरी मम्मी और दादी के टाइम में तो ये सब्ज़ी हम बहुत बनाते थे और अभी भी मैं कभी-कभी बना लेती हूँ। तो यहाँ पर मैंने ली है एक कटोरी chane ki daal, इसे धोकर और भिगो दिया है। और ये चार बड़े-बड़े टिंडे हैं, इन्हें मैं धो लूँगी। और इधर ये मैंने दाल उबलने के लिए चढ़ा दी है और टिंडे मैंने धो लिए हैं और छीलकर इन्हें काट लिया है इस तरह से बड़े-बड़े पीस में। ये देखिए, ये दाल हमारी अब उबल चुकी है। इसका ये पानी भी काम आ जाएगा जब हम मसाले पकाएँगे तब। और ये इधर इसकी सब्जी की तैयारी होगी। लहसुन और ये बड़े-बड़े टमाटर लिए हैं दो मैंने, और दो प्याज और तीन हरी मिर्च काट ली है मैंने। तो लहसुन कूट लिया है मैंने इस तरह से। और अब इसी में मैं सारे मसाले ऐड कर रही हूँ। तो यहाँ मैंने ये धनिया पाउडर लिया है एक चम्मच, वन फोर्थ छोटा चम्मच लिया मैंने यहाँ हल्दी पाउडर, नमक अपने स्वाद के अकॉर्डिंग थोड़ा सा नमक मैंने chane ki daal को उबालने में डाला था, ये थोड़ा सा अमचूर डाला है। और लाल मिर्च लेंगे ये हम, ये मैंने करीब डेढ़ चम्मच ली है। अब कढ़ाई चढ़ा देंगे हम। मेरे पास ये टिंडे थोड़े से ही थे तो मैंने इसलिए सब्जी को ज़्यादा करने के लिए दोनों का कॉम्बिनेशन बनाकर सब्जी बनाई है। ये जीरा डाल दिया है मैंने और ये हींग डाली है, इससे सब्जी का स्वाद बढ़ता है, आप सबको पता है। और प्याज और हरी मिर्च भुनने के लिए डाल दिए हैं। अच्छी सब्जी बनती है ये, सभी ने कहा बहुत बढ़िया सब्जी बनी है। और ये दो लौंग डाले हैं मैंने और इन्हें ब्राउन होने तक भून लूँगी मैं। और अब ये मसाले डाल दिए हैं, लहसुन का पेस्ट साथ में डाला है। थोड़ा पानी डालकर इन्हें मिला लेंगे चम्मच की सहायता से। और इसके बाद हम डालेंगे टमाटर जो हमने काट के रख रखे हैं। बहुत ही बढ़िया टेस्टी सब्जी बनती है, आप ज़रूर बना कर देखें। हमारे घर में तो ये सब्जी बनाते ही चटपट हो गई, तो आप भी ज़रूर बना कर देखें इसे। इस chane ki daal लौकी का भी बहुत बढ़िया मेल है। और यहाँ मैं tinde की tinde की और chane ki daal दोनों मिलाकर बना रही हूँ। ये मसाला हमारा पक चुका है।
और अब मैंने डाल दिया यहाँ जो हमने टिंडे काट काट कर रखे हैं वो मिलाएँगे इसको हम अच्छे से। ये सब्जी मसालों में मिल गई है। जिस तरह से आप देखिए, थोड़ा पानी जो हमने दाल को उबाला था वही पानी यूज़ करेंगे हम। और अब इनको पकने देंगे हम, क्योंकि दाल तो हमारी पहले से ही पकी हुई है। तो पहले इन्हें थोड़ा पका लेंगे, जब ये अध कच्चे रह जाए ना तब डालेंगे हम दाल को। तो इस तरह से हम करीब 10 मिनट तक इस तरह से पका लेंगे टिंडों को। अब ये दाल डाल दी है हमने 10 मिनट बाद। अब 10 मिनट तक और इसको पकाएंगे। आप यकीन मानिए ये सब्ज़ी इतनी टेस्टी बनती है, आप बनाकर देखें, खाते ही रह जाएंगे आप इस सब्ज़ी को। ये देखिए 10 मिनट बाद ये हमारी सब्ज़ी रेडी हो चुकी है। कैसी लगी मेरी ये चने और टिंडे की सब्ज़ी? अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब करें। Thank you for watching, share भी करें।